अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna Teacher dot com. अब हम आगे बढ़ रहे हैं, अपना प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा हमने स्टार्ट किया था चैप्टर, जिसके अंदर हमने सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्कस कर ली है और हमने डिस्कस कर लिया है ग्रुप फ्रीक्वेंसी किस तरह बनाई जाती है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं नेक्स्ट लेवल की तरफ, जिसमें हम ये सीखेंगे कि क्लास बाउंड्रीज किस तरीके से कैलकुलेट की जाती है। तो आइए चलते हैं। अच्छा, क्लास बाउंड्री की कैलकुलेशन के लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। वंस अगेन ये स्टेप्स आपके पास बुक में या कहीं जगह मेंशन नहीं है, लेकिन ये स्टेप्स इतने ज़रूरी हैं कि आपने इनको रोट लर्निंग नहीं करनी, रट्टा नहीं लगाना, कॉन्सेप्चुअल है, आप इसको समझते हुए क्लास बाउंड्री को कैलकुलेट कर सकते हैं। Starting with step one, step one हमें ये कहता है कि subtract the first upper class, first upper class, ठीक है, मैं इसको यहाँ पे मेंशन कर दूँ, upper class this one. First row की बात कर रहा है और इसमें अपर क्लास कौन सी है मेरे पास 39, और क्या कह रहा है from the second lower class interval. इसको पूरे सेंटेंस को मैं दोबारा पढ़ता हूँ, subtract the first upper class interval from the second lower class interval, यानी कि जो सेकेंड रॉ में मेरे पास लोवेस्ट क्लास इंटरवल है उसमें से मैं क्या करूँगा, फर्स्ट वाली हाईएस्ट यानी कि अपर क्लास को मैं लेस करूंगा। ये मेरा स्टेप नंबर वन है। अब इस स्टेप को यहाँ वर्किंग में मैं परफॉर्म करता हूँ, तो आइए देखते हैं। जैसे कि मेरे पास सेकंड रॉ में जो लोवेस्ट वैल्यू है वो मेरे पास है फोर्टी, ठीक है स्टूडेंट। अब मैं बात करता हूँ फर्स्ट क्लास की अपर वैल्यू, अपर वैल्यू मेरे पास है थर्टी नाइन। तो आपने क्या करना है, इसका डिफरेंस निकालना है। आपने जो वर्किंग करनी है बेसिकली उसको माइनस करते हुए करनी है, तो आपके पास वैल्यू आएगी फोर्टी माइनस थर्टी नाइन आप करेंगे, आपके पास वैल्यू आएगी वन। ठीक है स्टूडेंट्स, आपके पास वैल्यू आ गई वन। अब नेक्स्ट काम हमने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमें ये कहता है कि डिवाइड कर दें जो ऊपर स्टेप वन में आपने डिफरेंस कैलकुलेट किया है उस डिफरेंस को आप डिवाइड कर दें किससे, उसको आप डिवाइड कर दें टू से। यानी कि जो ऊपर मैंने कैलकुलेट किया हुआ है वन, उस वन को अब मैं क्या करूँगा, डिवाइड करूँगा बाय टू। अब जब वन को मैं टू से डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास आंसर आता है ज़ीरो पॉइंट फाइव का। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे बढ़ते हैं। स्टेप टू भी हमने कवर कर दिया। नेक्स्ट स्टेप है, अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है सब्ट्रैक्ट कर दो जो वैल्यू आपने कैलकुलेट की है स्टेप टू में, subtract this value from all of the lower class. यानी कि अब मेरे पास जितनी भी लोअर क्लास, देखिए lower class left hand side पे आपको नजर आएगी, जैसे कि थर्टी फाइव और थर्टी नाइन में लोवेस्ट है ये थर्टी फाइव, इसी तरह फोर्टी में और फोर्टी से फोर्टी फोर के बीच में जो लोअर क्लास बाउंड्री आपके पास है, लोअर क्लास इंटरवल है फोर्टी, इसी तरह फोर्टी फाइव से फोर्टी नाइन में लोअर है फोर्टी एंड फिफ्टी से फिफ्टी फोर में लोअर आपके पास है फिफ्टी। तो आपने क्या करना है, इन तमाम लोअर क्लास इंटरवल्स में पॉइंट फाइव जो मेरा आंसर आया है उसको आपने करना है लेस, यानी कि माइनस करेंगे, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करेंगे, और आपने क्या करना है, ऐड करना है ये जो आंसर आपके पास डिफरेंस में आया हुआ है स्टेप टू में, उसको आपने ऐड करना है किसमें, अपर क्लासेस में, यानी कि जितनी भी अपर क्लासेस मेरे पास गिवन है उनमें मैंने क्या करना है, इसको ऐड करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं इस कैलकुलेशन को यहाँ परफॉर्म करने जा रहा हूँ। थर्टी फाइव मेरे पास बताइए ये लोवेस्ट है या मतलब लोअर है या अपर है, तो स्टूडेंट देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि thirty five is the lower one. तो उसने हमें क्या कहा है, इसने कहा है कि लोअर में से जितने भी लोअर हैं उसमें से आपको जो आंसर आया है उसको सब्ट्रैक्ट करना है और जितने भी अपर हैं उनमें आपको ऐड करना है। जो आंसर आया है the answer is zero point five. इस ज़ीरो पॉइंट फाइव को आपने लेस करना है लोअर क्लास इंटरवल में और ऐड करना है अपर क्लास इंटरवल में। आइए देखते हैं, स्टार्टिंग विद थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में से जब मैं ये ज़ीरो पॉइंट फाइव लेस करूँगा तो ये बनाकर मुझे देगा थर्टी फोर पॉइंट फाइव। और सेम तरीका हम यूज़ करेंगे कि जो इसके बीच में जो गैप है उसके लिए हम सेम तरीका फॉलो करेंगे। अब हम आगे बढ़े हैं थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में अब मुझे ये ऐड करना पड़ेगा क्योंकि मेरा स्टेप थ्री क्या कह रहा था मुझसे कि जो अपर क्लास है उसमें मैंने ऐड करना है। ठीक है, तो थर्टी नाइन में जब मैं इसे ऐड करूँगा तो it will become thirty nine point five. और आगे बढ़ते हैं, जब ये, अ, फोर्टी से फोर्टी फोर के बीच में है तो forty is the lower class, जिसके अंदर मैं क्या करूँगा वंस अगेन लेस करूँगा, तो ये हो गया थर्टी नाइन पॉइंट फाइव। इसी तरह फोर्टी फोर में मैं इसे ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। Then हम आगे बढ़ते हैं, फोर्टी फाइव में से हम लेस करेंगे तो ये हो गया forty four point five and forty nine में जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव। जी स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी में जब मैं इसे लेस करूँगा तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव और फिफ्टी फोर में जब मैं इसे ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा फिफ्टी 4.5। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमने यहाँ पे क्या सीखा, हमने ये सीखा कि क्लास बाउंड्रीज किस तरह निकाली जाती हैं। इसके पीछे कोई रोट लर्निंग नहीं है कि आपने ऑलवेज 0.5 ऐड और लेस करना है, क्योंकि अगर सवाल डिफरेंट आ गया, अगर सवाल इस तरह का आपके पास एग्जाम में आ गया क्वेश्चन जिसमें डेटा डेसिमल में है, तो फिर वहाँ पे ये रोट लर्निंग फेल हो जाएगी। तो आपने कॉन्सेप्चुअल चलना है। कॉन्सेप्चुअल कैसे चलेंगे? थ्री स्टेप्स हैं, बेसिकली फोर स्टेप्स हैं, जैसे कि ऊपर लिखा हुआ है स्टेप फोर में आपने उसकी एक्चुअली कैलकुलेशन करनी है। स्टार्ट के जो थ्री स्टेप्स हैं वो आपको ये बताते हैं कि क्लास बाउंड्री किस तरीके से निकाली जा रही है। पहले स्टेप में वो आपसे कह रहा है कि सब्ट्रैक्ट करो अपर वैल्यू किससे, सेकंड, सेकंड वाले के लोअर वैल्यू से, जिस तरीके से हमने यहाँ पे वर्किंग में सीखा, ठीक है। और फिर आपने क्या करना है, उसका डिफरेंस निकालना है और जो डिफरेंस निकला है उसको आपने डिवाइड करना है बाय टू, और फिर जो आंसर आएगा उसको आपने लेस कर देना है तमाम तर लोअर क्लास इंटरवल्स में और ऐड कर देना है तमाम तर अपर क्लास इंटरवल्स में। अब बात कर लेते हैं क्लास बाउंड्री बनाई क्यों जाती है। स्टूडेंट, क्लास बाउंड्री इसीलिए बनाई जाती है ताकि डेटा को आप लिमिट करें। जो इंटरवल्स आ रहे होते हैं, जैसे कि आप यहाँ देखें 39 के बाद अगला नंबर 40 है, तो उसको एक बाउंड्री देनी है, उसको एक यूँ कह लें कि उसका जो इंटरवल आ रहा है, जो डिफरेंस आ रहा है, उस डिफरेंस को ख़त्म करने के लिए हम क्लास बाउंड्रीज बनाते हैं। क्लास बाउंड्रीज आपके पास एग्जाम में हो सकता है कि बनी हुई भी आए, जिस तरीके से हम यूँ कहते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर ये 35 है और इसका अगला नंबर 39 है तो अगला भी 39 से ही स्टार्ट हो रहा हो, this is called class boundary, ये उसको लिमिट कर देता है। तो उस केस में आपने इसको कैलकुलेट करने की, यानी कि जब ऑलरेडी क्लास बाउंड्री दी हुई हो तो आपने अगेन उसको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक हमने ये सीखा कि क्लास बाउंड्री किस तरीके से निकाली जाती है और क्यों निकाली जाती है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे मिड वैल्यूज़ किस तरीके से कैलकुल-, कैलकुलेट की जाती है। Mid value basically class boundary से ही अगला स्टेप है, तो वो हम इंशाल्लाह सीखेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।